चलिए आज बनाते हैं फिर से एक और gujarati recipe जिसे बनाना बहुत ही आसान है और टेस्ट में बहुत ही अच्छा लगता है। इसे आप ब्रेकफास्ट, लंच या फिर डिनर में भी एंजॉय कर सकते हो। तो आज हम बना रहे हैं thepla. तो thepla बनाने के लिए यहाँ पे मैं फ्रिज से थोड़ा सा सामान लेके आ गई हूँ। तो यहाँ पे मैंने ले ली है दूधी। गुजरात में हम लौकी को दूधी बोलते हैं। तो आज हम दूधी का thepla बनाएंगे और दूधी के थेपले के साथ आज हम बनाएंगे एक चटनी जो इसके साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो आज हम बनाएंगे टमाटर की खट्टी मीठी चटनी। तो सबसे पहले हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने दो से तीन चम्मच जितना तेल ले लिया है और तेल गर्म हो रहा है तब तक यहाँ पे मैं टमाटर को कट कर लूँगी। यहाँ हमें टमाटर को सिर्फ दो टुकड़ों में डिवाइड कर लेना है, यानी कि इसके दो टुकड़े कर लेने हैं। तो इस तरह मैंने तीन टमाटर के दो टुकड़े कर लिए हैं। यहाँ पे मैंने तीन टमाटर लिए हैं। आप अगर ज़्यादा बनाना चाहो तो ज़्यादा भी ले सकते हो। चलिए तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद टमाटर को डाल देंगे कढ़ाई के अंदर। तो इस तरह टमाटर को हमें उल्टा डाल देना है और गैस की फ्लेम को हमें एकदम लो रखना है और इसे ढककर हमें पाँच से छः मिनट पकने देना है। पाँच से छः मिनट में टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे और उसकी ऊपर की जो स्किन है वो भी निकल जाएगी। चलिए टमाटर पक रहे हैं तब तक ये लौकी को हम छील लेते हैं। तो यहाँ पे तकरीबन मैंने 300 से 400 ग्राम जितनी लौकी ली है और उसे मैंने अच्छे से छील लिया है। चलिए अब एक बर्तन में मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है और लौकी को मैं इसके अंदर कट करके डाल दूंगी, क्योंकि लौकी बाहर पड़ी रहेगी तो काली पड़ जाएगी। तो इस तरह टुकड़े करके इसे डाल देंगे पानी के अंदर। इसे हमें थोड़ी देर ऐसे ही रहने देना है। चलिए अब यहाँ पे टमाटर देख लेते हैं। तो टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हुए हैं, लेकिन अभी उसकी स्किन निकलना स्टार्ट नहीं हुआ है, क्योंकि ये जो टमाटर है वो थोड़े से कच्चे हैं, अभी मार्केट में ऐसे ही मिल रहे हैं। तो ये देखिए दो से तीन मिनट मैंने इसे और पका लिया है तो इसकी स्किन ऊपर से अच्छे से निकल रही है। तो सारे टमाटर की स्किन हम निकाल लेंगे। और अब मैंने ले लिया है एक वेजिटेबल मैशर, जिससे हम ये टमाटर को मैश कर लेंगे। तो इस तरह अच्छे से टमाटर को हमें मैश कर लेना है। और अब इसके अंदर डाल देंगे गुड़। आप जितना मीठा खाते हो उतना गुड़ इसके अंदर ऐड कर सकते हो। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया जीरा पाउडर और एक छोटी चम्मच भर के डाल देंगे हींग। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है पिकल मसाला, मतलब कि अचार का जो खट्टा मसाला आता है वो मैंने ले लिया है और दो चम्मच भर के इसके अंदर डाल दिया है। चलिए अब गैस की फ्लेम को हम ऑन कर देंगे और एकदम लो फ्लेम पे हम इसे पकाएंगे। तो गुड़ जब तक मेल्ट हो तब तक ही उसे पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। तो यहाँ पे मैंने चटनी को पकने के लिए रख दिया है। और अब मैं फिर से थेपले की थोड़ी सी तैयारी करने लग गई हूँ। तो मैं यहाँ पे छील रही हूँ लहसुन, क्योंकि थेपले में लहसुन का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने बड़ी बड़ी कली ले ली है, तीन से चार, और उसे छील के मैंने रख दिया है। यहाँ पर हम चटनी को देख लेंगे। तो ये देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है और हमारी चटनी एकदम अच्छे से रेडी हो गई है।
तो चलिए अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर लेंगे और ले लेंगे नींबू और दो चम्मच जितना नींबू का रस चटनी के अंदर निचोड़ देंगे। इससे हमारी चटनी बहुत ही खट्टी, मीठी, चटपटी तैयार होगी। इस चटनी को आप फ्रिज में दो से तीन दिनों तक स्टोर करके रख सकते हो। आप पराठा, नान या फिर रोटी किसी के साथ भी इसे एंजॉय कर सकते हो। चलिए चटनी तो बन करके रेडी है और अब करते हैं थेपले की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने जो लौकी कट करके रखी थी उसे मैंने डाल दिया है एक ग्राइंडिंग जार में। और अब मैंने यहाँ पे ले लिया है धनिया। तो धनिया की पत्ती जो है वो हमें इसके अंदर नहीं डालनी है, उसकी जो डंठल है उसे हम डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में। लहसुन जो हमने छील के रखा था वो ले लेंगे और हरी मिर्च ले लेंगे तीखी वाली। यहाँ पर मैंने चार से पाँच तीखी वाली मिर्च ली है, आप जितना तीखा खाना पसंद करते हो उतनी ऐड कर सकते हो। और अब दो छोटे टुकड़े अदरक के मैंने ऐड कर दिए हैं और अब इसे हमें पीस लेना है। तो इसे हमें एकदम महीन पीसना है, इसके अंदर बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि लौकी में ऑलरेडी बहुत सारा पानी है। तो बिना पानी ऐड किए इसे हम पीस लेंगे। तो ये देखिए इतना महीन हमें इसे पीस लेना है। तो पेस्ट हमारी एकदम रेडी है। चलिए अब इसे रख देते हैं साइड में। और अब मैंने ले ली है एक बड़ी सी परात और इसके अंदर मैं ऐड करूँगी आटा। तो यहाँ पे मैंने एक छलनी रख दी है और दो कटोरी मैंने इसके अंदर गेहूँ का आटा ले लिया है। ये गेहूँ का बारीक वाला आटा है जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। और अब मैंने एक और कटोरी गेहूँ का आटा लिया है और आधी कटोरी मैंने ले लिया है बाजरे का आटा। चलिए अब इसमें मसाले कर लेते हैं। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे नमक, एक चम्मच डाल देंगे हल्दी, एक चम्मच अजवाइन को मसल के डाल देंगे, दो चम्मच ले लेंगे सफ़ेद वाले तिल। यहाँ पर दो चम्मच जितनी मैंने कसूरी मेथी ली है जिसे मैंने थोड़ा सा भून लिया था और इसे भी मैंने इस तरह मसल के डाल दिया है। चलिए अब ले लेते हैं धनिया पत्ती और इसे भी हम बारीक कट करके इसके अंदर ऐड कर लेंगे। चार से पाँच चम्मच जितना हम तेल डालेंगे और दो चम्मच जितना हम डाल देंगे दही। दही हम ज़्यादा खट्टा नहीं लेंगे, मीडियम खट्टा लेंगे। तो चलिए अब गूंथ लेते हैं आटा। लेकिन एक मेन चीज़ तो मैं इसके अंदर डालना भूल गई। तो ये जो पेस्ट हमने बनाई थी लौकी की, उसे इसके अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पर हमें बिल्कुल भी पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो पेस्ट हमने बनाई है लौकी की, उससे ही ये आटा गूंथ जाएगा। अगर आपको लगे कि आटा कम पड़ रहा है, थोड़ा सा चिपचिपा हो गया है, तो आप थोड़ा सा आटा और ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने आधी कटोरी जितना और गेहूँ का आटा ले लिया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आटा ऑलमोस्ट गूंथ गया है। ये जो आटा है वो थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा, इतना हार्ड नहीं रहेगा क्योंकि लौकी की जो पेस्ट है उसकी वजह से ये थोड़ा सा सॉफ्ट रहता है। और ये जो हमारे थेपले हैं वो भी बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। और अब यहाँ पे लास्ट में मैंने आटे के ऊपर दो चम्मच तेल डाल दिया है और आटे को अच्छे से तेल से कोट कर लिया है ताकि जब हम थेपले बनाएं तो आटा हाथ में चिपके नहीं, क्योंकि आटा बहुत ही सॉफ्ट है। तो चलिए अब कर लेते हैं थोड़ी सी साफ़ सफाई। और आज हमारे यहाँ लाइट का बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि बाहर तूफान चल रहा है, तो इसकी वजह से लाइट बार बार आ रही है, जा रही है।
चलिए कोई बात नहीं, हम तो हमारा वीडियो कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए थेपले बनाने की सारी तैयारी हमने कर ली है और अब यहाँ पे thepla बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें तवे को गर्म होने के लिए रख देना पड़ेगा, क्योंकि तवा अच्छे से गर्म होगा तभी thepla अच्छे से बनेगा। चलिए अब आटे में से एक छोटी सी लोई निकाल लेते हैं और थेपले को हम बेल लेते हैं। थेपले को हमें एकदम पतला बेलना है तो लोई हम थोड़ी सी छोटी ही लेंगे, क्योंकि बड़ी सी लोई लेंगे तो thepla हमारा बहुत ही बड़ा बन जाएगा। तो ये देखिए थेपले को मैंने बेल लिया है और आपको मैं दिखाती हूँ कि कितना पतला मैंने इसे बेला है। ये देखिए इतना पतला मैंने इसे बेला है, फिर भी एकदम सॉफ्ट बनेगा, क्योंकि आटा हमने जिस तरह इसका गूंथा है उसकी वजह से ये thepla बहुत ही सॉफ्ट बनता है। आप जितना पतला बेलना चाहो उतना पतला इसे बेल सकते हो। तो चलिए अब थेपले को हम सेक लेते हैं। तो दोनों तरफ से पहले हमें सेक लेना है और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा ऑयल लगा के हमें इसे फिर से सेक लेना है। तो इस तरह सारे थेपले हमें रेडी कर लेने हैं। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी कि इसके अंदर मैंने बाजरे का आटा थोड़ा सा ऐड किया था। वो क्यों किया था? क्योंकि बाजरे के आटे से भी ये थेपले बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। तो अगर आपके पास बाजरे का आटा अवेलेबल है तो ज़रूर इसके अंदर डालें, क्योंकि बाजरे के आटे से ये थेपले बहुत ही बढ़िया बनते हैं। तो सारे थेपले को हम इस तरह सेक के रेडी कर लेंगे। और यहाँ पे थेपले सेकने के लिए हमें गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है। आप एकदम लो फ्लेम पे सेकोगे तो भी आपके थेपले थोड़े से हार्ड बन सकते हैं और अगर हाई फ्लेम पे सेकोगे तो थोड़े से थेपले जल सकते हैं। तो इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे सेके ताकि थेपले बहुत ही बढ़िया बने, एकदम गोल्डन ब्राउन बने। तो सारे थेपले इस तरह मैंने रेडी कर लिए हैं। चलिए थेपले बनाते बनाते मैं पसीना पसीना हो गई, क्योंकि सारे दरवाजे खिड़कियां बंद हैं, क्योंकि बाहर तूफान है तो दरवाजे खिड़कियां खोल नहीं सकते। चलिए अब सेक लेते हैं मिर्च। तो थेपले के साथ सिकी हुई मिर्च बहुत ही अच्छी लगती है। तो ये जो कटोरी में तेल बच गया था उससे मैंने ये जो मिर्च है उसे थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है और इसे इस तरह सेक लिया है। तो इस तरह सिकी हुई मिर्च थेपले के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। चलिए मिर्च भी हमारी सीख गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितने सारे थेपले मैंने बना लिए हैं। यहाँ पे आपको एक thepla मैं दिखाती हूँ कि कितना सॉफ्ट बना है। तो ये देखिए आप देख सकते हो कि thepla हमारा कितना सॉफ्ट है, एकदम पतला है लेकिन फिर भी बहुत ही सॉफ्ट है। इसे हम रोल करेंगे फिर भी ये इतना सॉफ्ट ही रहेगा, बिल्कुल भी इसमें दरारें नहीं पड़ेगी, बिल्कुल भी ये टूटेगा नहीं। तो ये देखिए thepla एकदम रेडी है। चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो थाली में मैंने रख दिया है thepla, ये जो चटनी बनाई थी हमने टमाटर की वो सर्व कर दी है, और मिर्च, मिर्च के ऊपर थोड़ा सा नमक छिड़क देंगे ताकि बहुत ही टेस्टी लगे। तो आपको आज की थेपले की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर रेसिपी पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।